उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का दौर चल रहा है और इसी कड़ी में हम आ पहुंचे हैं अवध विश्वविद्यालय। यहाँ के छात्रों से जानने की क्या कुछ माहौल रहने वाला है इन उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनावों में, छात्रों की या युवाओं की कह लीजिए बात कि क्या है उनके मन में और क्या है उनके हालात, इन्हीं से बात कर लेते हैं और जानते हैं क्या कुछ माहौल है इस बार। सबसे पहले क्या नाम है आपका?
अंशुमान तिवारी।
अंशुमान जी, क्या माहौल लग रहा है इस बार, क्या होने वाला है दस मार्च को?
अयोध्या में हमेशा से माहौल बीजेपी का ही रहा और अभी भी माहौल बीजेपी का ही है। भारतीय जनता पार्टी यहाँ से जीतेगी।
अ, ये कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी यहाँ से जीतेगी, आपको क्या लगता है?
जी, जीतना तो चाहिए, लेकिन अगर ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो जो कुछ भी चल रहा है इस समय उसकी जो डेटा, मतलब अगर हम डेटा के हिसाब से चलते हैं तो हमें नहीं लगता कि अगर हमारी ग्रोथ को लेकर के सोच है आगे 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 की, तो बीजेपी का आना थोड़ा सा मुश्किल दिखता है।
बढ़ावा नहीं मिल रहा है स्टूडेंट्स को।
जी, बढ़ावा नहीं मिल रहा है तो थोड़ा सा मुश्किल दिख रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रभारी तो वही होगी।
अच्छा, भारी वही होगी भारतीय जनता पार्टी। आपको क्या लग रहा है, कुछ मौजूदा सरकार ने किया है युवाओं के लिए, छात्रों के लिए कुछ हो रहा है?
देखिए, छात्रों की बात करें तो छात्र अपना क्वालिफिकेशन करने के बाद वो रोज़गार की तरफ जाता है, वो चाहता है कि उसका भविष्य क्लियर हो। बट इस सरकार में देखा गया है कि रोज़गार उतनी नहीं मिल पाई है। अदर सरकार में देखा जाए तो रोज़गार मिला लेकिन सुरक्षा नहीं मिला, स्वास्थ्य उतना अच्छा नहीं मिला, वो बाकी विकास के, लेकिन इस सरकार ने विकास किया है जहाँ तक मेरा देखना है। और इस चुनाव में देखा जाए तो जनता पूरी तरीके से कंफ्यूज है। वो अलग की बात है, मीडिया कहीं ना कहीं एक ही पार्टी को या कुछ कर रही है, वो अलग की बात है, बट इस बार की जनता पूरी तरह वो है, कंफ्यूज है। और इस सरकार ने मुझे नहीं लगता कि रोज़गार के बारे में कुछ खास किया है।
कहाँ से हैं आप?
अंबेडकर नगर से।
क्या मुद्दे रहेंगे, रोज़गार ही रहेगा या फिर और कोई मुद्दे रहेंगे मतदान के दौरान?
देखिए, जैसा मैंने पहले कहा कि हर एक मतलब कोई भी जो जनता है वो कंफ्यूज है पूरी तरीके से। और वो मुद्दा अगर देखा जाए तो अगर एक युवा मतलब छात्रों का देखा जाए तो छात्र, आपको भी पता होगा छात्रों की जो घटना हुई इलाहाबाद में, तो उससे कई छात्र तो नाराज़ है, तो छात्र को तो इधर
छात्र नाराज़ हैं?
हाँ, कुछ तो छात्र नाराज़ हैं कि सरकार ने जैसे लाठियां चलवाई बच्चों के ऊपर, लेकिन अब ये भी तो नहीं कहा जा सकता पूरी तरीके से कि सब सबको सरकारी नौकरी मिल जाए। जैसे 21 लाख अभ्यर्थी पेपर देने गए थे, अड़सठ हज़ार या एक लाख लगभग वैकेंसी है, इक्कीस लाख समथिंग इक्कीस लाख, लाख स्टूडेंट पेपर देने गए, तो इक्कीस लाख लोगों को नौकरी तो मिल नहीं सकती। लेकिन गवर्नमेंट को करना चाहिए कि कुछ जो है प्राइवेट कंपनियां या इस टाइप की कंपनियां को स्टेबल करना चाहिए जिस पे जो है लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार मिल सके।
आपको क्या लगता है क्या माहौल होने वाला है इस बार?
देखिए, माहौल तो अयोध्या का अगर देखा जाए तो बीजेपी का ही हमेशा बोलबाला रहा है, और जहाँ तक इस बार है कि अंत तक आते आते बीजेपी ही इसको क्लियर करने वाली है। लेकिन मैं एक बात जो आपने रोजगार के विषय में पूछा, चूँकि मैं बाहर भी रहा हूँ, यहाँ भी रहा हूँ, हमारा जो प्रदेश है वो मेनली सरकारी मानसिकता का रहा है। यहाँ पे सरकारी नौकरियों का ज़्यादा बोलबाला रहा, तो हमने कभी भी प्राइवेट अपॉर्चुनिटीज़ को हमने कभी भी खंगाला नहीं या हमने ज़्यादा उसके ऊपर सर्च नहीं किया। आ, मैं बाहर था, गुजरात में, महाराष्ट्र में मैं रहा हूँ, बाहर भी रहा हूँ, तो वहाँ पे मोस्टली जो युवा होते हैं वो टेंथ और ट्वेल्थ के बाद ही अपना जो है बिजनेस या अपना कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं, सरकारी नौकरी की भी तैयारी करते हैं वो, और साथ ही साथ कुछ ऐसा जो है स्टार्ट करते हैं जिससे कि उनको एक दूसरी अपॉर्चुनिटी भी मिले, अगर बाई चांस वो सरकारी नौकरी ना निकाल सकें। लेकिन यहाँ का जो युवा है वो उसको शुरू से ही ऐसी मेंटेलिटी बना दी गई कि वो सरकारी नौकरी पर डिपेंड रहा। अभी मैं आपको बताऊँ कि पिछले पाँच सालों के अंदर अगर हम देखें तो अयोध्या में ही आपको मैं बता रहा हूँ तीस से चालीस जो है रिटेल स्टोर्स खुले हैं। अगर आप एवरेज जो है पाँच से दस उस रिटेल स्टोर में, बिग बाज़ार हो गए, ये सब इस तरह के रिटेल स्टोर, अगर आप एवरेज ही मान के चलें कि अगर पाँच से दस लोग को नौकरी मिली है, तो अगर मोटा मोटा देखें तो ये आंकड़ा जो लगभग पाँच सौ से हज़ार के करीब, एक छोटा आंकड़ा मैं बता रहा हूँ। और इस तरीके से कई ऐसी जो है दुकानें और मतलब कई सारी ऐसी एक्टिविटीज़, मतलब मैं आपको बता सकता हूँ कि बस्ती, गोंडा, सुल्तानपुर, जौनपुर, बना देखिए, खुश मैं इस वजह से नहीं कहूँगा कि कोई भी जो जो कोई भी सरकार हंड्रेड परसेंट अपना नहीं देती है, क्योंकि एक ऐसा स्ट्रक्चर बन गया है हमारे देश की व्यवस्था में, एक ऐसा स्ट्रक्चर है जहाँ पे अगर मुखिया सही होगा तो बीच के अधिकारी गड़बड़ करेंगे, क्योंकि उनको अपने आसपास के जो समाज को दिखाना है कि भाई हम पैसे वाले हैं, तो लूट खसोट करेंगे, अपने क्या जो है इटालियन मार्बल लगाएंगे, उस चक्कर में वहाँ करप्शन हो जाएगा।
तो, तो खुश हैं आप काम से सरकार के?
अगर वहाँ करप्शन नहीं होगा, अगर अधिकारी सही होगा, तो नेता लोग अपने आप को बड़ा दिखाने।
स्ट्रक्चरल इफेक्टिवनेस की आप बात कर रहे हैं, आपसे जान लेते हैं क्या लगता है कि महिला की सुरक्षा को लेकर मौजूदा समय में क्या हालात हैं?
मौजूदा समय में हालात मुझे लगता है अदर परफॉर्मेंस के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही सही है। देखिए, ये सरकार जो है, वर्तमान सरकार, ये रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म की नीति पे चल रही है। जी, तो इस नीति में ट्रांसपेरेंसी आई है और ट्रांसपेरेंसी पे ही वोट जाना चाहिए, मतलब मुझे ऐसा लगता है। और रही बात सुरक्षा की, तो पिछली सरकार में जहां लोग बोलते थे गुंडा राज और ये सब होता था, तो अब उस हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी प्रोटेक्शन है महिलाओं को।
काफ़ी प्रोटेक्शन महिलाओं को। आप कह रहे थे कि अच्छा काम किया है, लगता है कि जो मौजूदा सरकार है महंगाई के मुद्दे पर फेल रही है, जो यहाँ पर आवारा पशु हैं, जो यहाँ के लोकल निवासी हैं, उनके लिए दिक्कत नहीं हो सकती?
बिल्कुल नहीं दिक्कत हो रही। जो बेरोजगारी और रोजगार की बात जो कर रहे हैं, आप अयोध्या चले जाइए, अयोध्या के दुकानदारों से बात करिए, सरकार आय दोगुनी की बात करती है, आज अयोध्या में आय दो गुनी नहीं चार गुनी हो चुकी है। जो एक छोटी सी टपरी चाय बेचते हैं उनकी आय चार गुनी हो चुकी है, तो बड़ी दुकानदारों की तो बात ही छोड़ दीजिए।
आय दुगनी हो गई तो महंगाई भी तो दुगनी हो गई है।
आय चार गुनी हो गई है अयोध्या के लोगों की।
चलिए।
अभी भी मंदिर नहीं बना है तब, और जिस दिन मंदिर बन जाएगा तब सोचिए कितनी आय हो जाएगी। और अयोध्या टूरिज्म इंडस्ट्री है, यहाँ टूरिज्म से ही पैसा आएगा।
चलिए, वो तो समय बताएगा, वो तो समय समय बताएगा कि क्या कुछ होना है। मैं आपसे जब बात कर रहा था, आपने बताया कि जो यहाँ के सभी छात्र हैं उन्होंने एक यूट्यूब चैनल खोला है, कोई राइटिंग करता है, कोई डिज़ाइनिंग करता है, क्या चीज़ है उसके बारे में बताइए कि यहाँ के छात्र जो हैं यूट्यूब किस तरीके से चला रहे हैं, क्या प्लानिंग है, किस मुद्दे पर चलाते हैं?
जी, ये एक न्यूज़ नेटवर्क का साइट है हमारा, राइजिंग अयोध्या नाम से, जिसको हम अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर चलाते हैं। यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, और इसकी मतलब इसकी हेल्प से हम लोग लोगों तक न्यूज़ को पहुंचाने की काम करते हैं। और हमारी टीम और हमारी टीम बेसिकली हम लोग अभी लर्निंग स्टूडेंट्स हैं, तो हम लोग अब अपने आप को प्रॉस्पर कर रहे हैं और साथ में लोगों तक अपनी बात को पहुंचा रहे हैं।
तो ग्रुप ग्रुप आप कुछ कह रहे थे?
ये सीख सीखते भी हम लोग इसी से, क्योंकि अभी स्टूडेंट्स हैं, हम लोग भी सीख रहे हैं और जो सीखना चाह रहा है वो भी आते हैं हमारे साथ सीखते हैं।
अच्छा, तो सबका साथ सबका विकास करके चल रहे हैं, सबका विश्वास।
सबका विश्वास, सबका विश्वास।
अच्छा, आपसे मैं बात कर रहा था, आपने एक अलग ही अपना अलग प्लेटफॉर्म खोला यूट्यूब पे। ये लोग ने तो एक ग्रुप है, एक टीम है, आपका अलग है एक प्लेटफॉर्म है यूट्यूब पे, क्या कर रहे हैं उसमें, किस तरीके से खबरें डालते हैं, कहाँ कहाँ से आपने इसकी इम्पोर्टेंस को समझा?
जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं बाहर भी रहा हूँ, मतलब विदेशों में भी रहा हूँ और देश में भी मैंने जो है बाहर प्रदेशों में काम किया। तो अयोध्या का सबसे बड़ा इस वक्त सोशल मीडिया पेज जो फेसबुक पे है अयोध्या नाम से, उसको मैं चलाता हूँ। लगभग तिरपन हज़ार लोग हैं यहाँ पे और लगभग अयोध्या के हर कोने कोने में वो पेज फैला हुआ है। तो जैसा मैंने आपको बताया ना कि हम लोग कभी हमने प्राइवेटाइजेशन की ओर ध्यान नहीं दिया है, प्राइवेटाइज, तो आज मैं बता सकता हूँ कि आज लगभग अयोध्या का बड़े से बड़ा व्यापारी आज हमें जो है स्पॉन्सर करता है हमारे पेज को, और उसके थ्रू से मैंने पाँच लोग को रोज़गार दिया है। तो ये मतलब मैं इस चीज़ के लिए धन्यवाद कहूँगा यहाँ के व्यापारियों का भी और यहाँ के समाज का भी कि उन्होंने हमारे इस पेज को हमारे मुझ जैसे नए युवा के जो सोच थी उसको अपनाया। तो वही मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अपॉर्चुनिटीज़ बहर मतलब अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे हैं, बस लोगों को एक माध्यम चाहिए, लोगों को एक रास्ता दिखना है। वो रास्ता चूँकि सरकारी तंत्र इतना हावी रहता है हमारे प्रदेश में कि हमें वो रास्ता दिखता ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे सरकारी नौकरी वाला लड़का ही चाहिए, सरकारी नौकरी का ही हो तो ही उसको तवज्जो मिलती है। प्राइवेटाइज अगर आप प्राइवेट का कुछ भी करेंगे तो यहाँ पे वो माहौल नहीं, तो वो माहौल बदलने की ज़रूरत है। और वो माहौल जो है मुझे ऐसा लगता है कि इस गवर्नमेंट ने थोड़ा सा ध्यान दिया, थोड़े ध्यान और भी देने की ज़रूरत है। तो कहीं ना कहीं इस गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया है, लेकिन फिर भी लोकल जो है नेता उनसे जनता संतुष्ट नहीं है।
तो ये थी इस विश्वविद्यालय के छात्रों की सोच, क्या कुछ समीकरण बनने वाले हैं, 10 मार्च को क्या कुछ नतीजे आएंगे, उस पर कुछ प्रकाश इन्होंने डाला, कुछ सवाल जवाब हुए और इनके जवाब जो थे बेहद महत्वपूर्ण थे और सरकार को भी इन पर गौर ज़रूर करना चाहिए। कैमरा पर्सन देव चौबे के साथ संदीप गौर, अयोध्या।